है युछ हम sotto 50 इनिवरिवन सरी सिविल पान दा आउडियो आजग्ज सरें payment करें चालिए डिसकास करेंगे 13 शुरू यह और अवन नवम्बर को मद्रप्रदेश ने सानव दिसकल्पूर्डेश Old ने 1 नवंबर को 66 फांडेशन डे बनाया गया है दोस्तों आईए डिटेल में चर्चा करते हैं 1 नवंबर 1956 को सेंट्रल प्रोविंस बरार विंध्य प्रदेश मध्य भारत भोपाल रियासत मिलाकर मध्य प्रदेश का गठन किया गया था 1956 में मध्य प्रदेश के गठन के बाद 43 डिस्टिट थी और सीहोर की तहसिल भोपाल को कैपिटल बनाया गया थी 1972 को भोपाल को एक डिस्टिट बनाया गया और 1 नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश को 36 गड़ से अलग कर दिया गया था उस समय चीफ मिनिस्टर थे डिगविजेस सिंग प्रदेश में 52 डिस्टिट है इसे भी आपको याद रखना है साथ ही दोस्तों आपको ये भी याद रखना है कि 1 नवंबर को केरिला, हर्याना, छतिसगर्ड और करनाटका भी अपना स्टेट हुट डे मनाते हैं एक नवंबर को वर्ड वेगन डे भी मनाया जाता है जिससे वेजिटेरियन को बढ़ावा देने के लिए ये दिन मनाया जाता है नेक्स्ट, हाल ही में मद्प्रदेश में जन्ता फ्रिच सर्विस कहां शुरू की गई है तो इसका आंसर है भोपाल भोपाल में मद्ध प्रदेश में जंता फ्रिच सर्विश शुरू की गई है भोपाल में चूना भट्टी स्थित बुद्ध वेहार के पास ये जंता फ्रिच की शुरुआत की जारी है दोस्तो यहां कोई भी व्यक्ति खाने पीने और जरूरत की ये सामान रख सकता है और कोई भी जरूरत मन बगैर किसी के अनुमत्ति के यहां से सामान ले जा भी सकता है नेक्स्ट हाल ही में अमेरिका ने अफगानिस्तान के लोगों के लिए कितने मिलियन डॉलर की हेल्प करने की अनॉंस्मेंट की है तो इसका आंसर है 144 मिलियन डॉलर अमेरिका ने अफगानिस्तान के लोगों को हेल्प करने के लिए 144 मिलियन डॉलर के लिए हेल्प करनी की घोशना की है बात करें अफगानिस्तान की तो इसकी कैपिटल है काबुल काबूल में ही दोस्तो भारत के फर्स्ट मुगल एंपरर बाबर का टॉंब है इसे भी आपको याद रखना है न्यू प्राइम मिनिस्टर है जो की तालिबान के हैं ये मुल्ला हसन अखुंद अफगानिस्तान की सीमा लगती है भारत, पाकिस्तान, इरान, तुर्कमेनिस्तान उजबेकिस्तान, तजाकिस्तान वे चीन से इसे भी आपको याद रखना है नेक्स्ट हाल ही में किसने जी ट्विंटी युनाइट फाइनेंस एंड हेल्थ मिनिस्टर की मीटिंग को एड्रेस किया है तो इसका आंसर है डॉक्टर मंसुक मांडविया डॉक्टर मंसुक इन्होंने जी ट्विंटी युनाइट फाइनेंस एंड हेल्थ मिनिस्टर की मीटिंग को एड्रेस किया है जी ट्विंटी मीटिंग की सिक्स्तींथ मीटिंग इटली में चल रही है दोस्तों जी ट्विंटी में कंट्रीज जो आते हैं उसे एक बार रिवाइस कर लेते हैं ये question हाल ही में कुछ exam में पूछा गया था, इसलिए आपको G20 के countries के नाम याद होने चाहिए. North America से Canada, USA, Mexico, South America से Brazil, Argentina, Africa से South Africa, Europe से UK, France, Italy, Germany और Asia से Turkey, Saudi Arabia, India, China, Russia, Japan, South Korea, Indonesia और Australia, Australia continent से और European Union Organization शामिल है G20 में. तो इसे आपको याद रखना है. Next, हाल ही में हुनर हट के 30th edition को inauguration किस city में किया गया है? तो इसका आंसर है देहरा दुन. देहरा दुन में हुनर हट का 30th edition inaugurate हुआ है दोस्तों, इसे आपको याद रखना है. इसे Minority Minister मुकताबर अबास नावी ने इसका inauguration किया है. Next, हाल ही में World Justice Project के Rule of Index 2021 में कौन टॉप पर रहा है? तो इसका आंसर है Denmark. दोस्तों, ये कोशन पुराना है, हमने हाल ही में discuss भी किया था, इसे हमने revision के point of view से रखा है. तो इसे आपको याद रखना है कि World Justice Project के Rule में 2021 में Denmark टॉप पर है, जबकि इंडिया की rank 79 है. बात करें Denmark की, जिसकी capital है Copenhagen, currency है Danish Crone, Denmark के Parliament को falcating कहते हैं, और हाल ही में Denmark Prime Minister मेटिव फेडक्सन इंडिया के विजिट में थी, इसे भी आपको याद रखना है. पहला Solar Island Denmark में बनने जा रहा है, इसे भी आपको याद रखना है. Next, हाल ही में जारी NCRB की रिपोर्ट के अनुसार इंडिया का कौन से स्टेट सुसाइट के मामले में टॉप पर है, तो इसका आंसर है महाराष्ट. NCRB यानि की National Crime Record Bureau के रिपोर्ट के अनुसार इंडिया में महाराष्ट सुसाइट के मामले में टॉप पर है, सेकेंड टमिल्लांडू है, थर्ड वेस्ट पेंगॉल है और फोर्थ मध्यप्रदेश है. दोस्तो मध्यप्रदेश के रैंकिंग भी आपको याद रखनी है, कि मध्यप्रदेश सुसाइट रैंकिंग में फोर्थ स्थान पर है, बात करें NCRB की यानि की National Crime Record Bureau में ये बना था 1986 में और ये Ministry of Home Affairs के अंडर आती है. नेक्स्ट, हाल ही में NCRAT के न्यू चेर्मन कौन बने हैं? तो इसका आंसर है अशोग भूशन. अशोग भूशन NCRAT के न्यू चेर्मन बने हैं. NCRAT की फुल फॉर्म बनती है National Company Law Appellate Tribunal. ये Company Act 2013 के अंडर आती है. नेक्स्ट, हाल ही में Free Ration और COVID के First Dose उपलवद कराने में 100% लक्ष हासिल किया है. किस स्टेट ने? तो इसका आंसर है गोवा. गोवा ने Free Ration और COVID की First Dose उपलवद कराने में 100% लक्ष हासिल कर लिया है. बात करें गोवा की तो इसकी capital है पाना जी जो कि मांडवी नदी के किनारे बसी है चीफ मिनिस्टर है प्रमोच सावन गवर्नर है पियस श्रीधर पिल्लाई लोकसवसीट है यांकी टू और राजसवसीट है यांकी वन इंडिया का सबसे छोटा state है गोवा और जबकि GDP पर capital के मामले में पहला state है गोवा गोवा से related तीन डेट आपको याद रखनी है गोवा revolution डे बनाया जाता है 18 जून को इस दिन 1946 में राम अनुहर लोहियां के नेतिरत में पॉर्टोग्यूस के विरुद में आवाज उठाई थी 19 दिसंबर को गोवा liberation डे मनाया जाता है और गोवा establishment day 30 में को बनाया जाता है तो यह सारे facts आपको याद रखने हैं साथी दोस्तों पानी बचाओ योजना गोवा में लॉंच की गई है देश का पहला रैबिस मुक्त राज गोवा बना है गोवा एक मात्र स्टेट है जहां पे यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू है भगवान म याई टैग मिला है मोयारा केला और हरमल मिर्च को तो यह सारे facts आपको याद रखने हैं गोवा के बारे में नेक्स्ट हाल ही में वर्ड केक बॉक्सिंग चैंपियंशिक में तजूल इसलाम ने कौन सा मेडल जीता है तो इसका आंसर है गोल्ड वर्ड केक बॉक्सिंग चैं करें इजिप्ट इसकी कैपिटल है काहिरा करंसी है इजिप्टियन पॉंड 21 देशों के साथ ब्राइट स्टार संयुक्त अभियास की मेजवानी इजिप्ट ने की थी साथी दोस्तों आपको यह भी आदगना है कि स्वेच के नाल को कंट्रोल इजिप्ट के पास है नेक्स् राहुल गुप्ता को युनाइटेस स्टेट के नाशनल ड्रग कंट्रोल पॉलिसी के डारेक्टर अपॉइंट कर दिया गया है दोस्तों तो यह था आज का डिसकेशन आए होप आप लोगो पसंद आया होगा आज का कोश्चन है हाल ही में वन नवंबर को मद्रदेश ने कौन सा फांडेशन डे मनाया इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है ओडियो आर्टिकल पसंद आये तो इसे लाइक कमेंट अंड शेयर करें रहें